MPPSC 2019-2020 की परिक्षा में शामिल हुए परिक्षार्थियों के लिए बड़ी खबर हो सकता है कि नए साल में उन्हें उनका रिजल्ट मिल जाए MPPSC भरती के विवादे तिनियम को खत्म करने के लिए राजसरकार ने चौथी बार फिर से जबलपुर हाई कोर्ट से और समय देने की मांग की है और अब इस केस की अगली सुनवाई जनवरी 2022 में होगी MPPSC 2019-20 की परिक्षा का रिजल्ट अब तक घोशित नहीं हो पाया है परिक्षा में शामिल हुए परिक्षारतियों को रिजल्ट का इंतजार है लेकिन अब लगता है कि नए साल में रिजल्ट आ जाएगा और सैक्डों मीदवारों को अपनी मन्जिल की और बढ़ने का मौक पूरी हो गई है लेकिन इसे क्याबनेट की मन्जूरी मिलना बाकी है राज्यसरकार की ओर से कहा गया है कि अगले हफ़ते क्याबनेट की बैठक में उस निहम को खत्म करने की मन्जूरी दे दी जाएगी जिसके तहट आरक्षित वर्ग के मेरिटोरियस छात्रों को अनारक् बाहे